उजयन जिले के तराना में दिल दहलाने वाला मामला सामने आया है यहां नाचन बोर चोराहे पर रहने वाले किराना ब्यापारी सुनील परमार की पत्नी और उनकी दो बेटियां फंदि पलट की मिली है हादसे में 6 साल की बेटी हंसिका 28 साल की पत्नी गायतरी की मौत हो गई है जबकि 20 साल की प्रियांसी की सांसे चल रही थी जिसे ततकार प्रारमिक इलाज के बाद रात में ही उजयन जिलास पताल रिफर कर दिया गया है के अनुसार घटना देर रात की है पती घर के सामने ही अपने किराये की दुकान पर था सामान समेट कर जब वो यह घर आया और पत्नी को खोशते हुए पहली मंजिल पर पहुँचा तो उसके हो सुड़ गया पत्नी और दोनों बेटियां फंदे पर लटकी थी यह देख ततकाल उसने सबसे पहले धाई साल की बेटी का फंदा काटा उसके बाद पत्नी और बड़ी बेटी को नीचे उतारा पती की सूचना पर पुलिस और एंबुलेस मौके पहुँची और तीनों को तराना अस्पताल लेकर पहुँच गई यहां पत्नी और बड़ी बेटी को मृत खोशित कर दिया जबकि धाई साल की बच्ची की सांसे चलने पर उसे उजन रिफर कर दिया गया है अब तक घटना का कारण अगजात है प्रारंबिक परताल में मामला सुसाइट का लग रहा है एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अबरीवा के नैशनल अस्पताल में उप्लब्ध है नैशनल हॉस्पिटल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पतेल के द्वारा उप्लब्ध करवाई जा रही है सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करे हमारा पता है नैशनल हॉस्पिटल समानतिराहा रिवा संपर्क करे सून्य साथ छे छे दो तीन पाज नौ नौ साथ चार पर या फिर संपर्क करे आठ छे सून्य दो आठ आठ पाज नौ नौ शून्य पर